नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी हथेली मेरे सामने विश्लेषण के लिए आई हुई है और बहुत ही गजब की हथेली है, बहुत ही शानदार हथेली है। सबसे पहले हमारी नज़र पड़ रही है इस हथेली के मरकरी माउंट पे। आपका अगर हम सबसे छोटी उंगली देखें और इसके नीचे का भाग देखें तो ये बड़ा सुंदर नज़र आ रहा है और इसमें कुछ विशिष्ट चिन्ह दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखिएगा तो जो स्पष्ट रेखाएं एक, दो, तीन, चार और पांच रेखाएं जो स्पष्ट दिखाई दे रही है, आपकी इसमें पांच लकीरें दिखाई दे रही है। और भी हैं लेकिन एकदम बलवती नहीं है। पांच रेखाएं हैं, इसका मतलब है, देखो ये व्यापार का ग्रह है, ये वाणी का ग्रह है और ग्रहों में इसको राजकुमार कहा जाता है, बुध को, मरकरी को। और इसमें पांच रेखाओं के होने का मतलब है कि ये जातिका उच्च कोटि की बुद्धिमान और ज्ञानवान है। ये अपने जीवन काल में परिवार समाज से हटकर कुछ करने की चाह में है, जिसके चलते इन्हें पीढ़ी दर पीढ़ी याद रखा जाए। और ऐसे लोग करते भी हैं। ऐसे लोग वैज्ञानिक सोच वाले होते हैं, ऐसे लोग अनुसंधानात्मक कार्य करने वाले होते हैं, यानी कि खोजी प्रवृत्ति वाले होते हैं। और आपने जितने भी वैज्ञानिक या इससे संबंधित लोग देखे होंगे, उनकी हथेली में ये रेखाएं सहज रूप से देखी होगी। ये आपके ज्ञान को, आपकी कार्यशैली को बताती हैं, आपकी वाणी को, आपकी सोच को बताती हैं। और ये हंड्रेड परसेंट आप लिख के ले लो, अगर ये लकीरें आपकी हथेली में हैं और बुद्ध आपका बेहतरीन है तो निश्चित रूप से ऐसे लोगों का बुढ़ापा बहुत अच्छा गुजरता है। अपने जीवन में अंतिम क्षण तक ऐसे लोगों के पास अपने हाथ का पैसा होता है और व्यापारिक बुद्धि ऐसे लोगों की जबरदस्त रहती है, व्यापारिक समझ ऐसे लोगों की शानदार रहती है। दूसरी बात, ऐसे लोग सेवा भाव वाले होते हैं, एक से ज़्यादा भाषाओं के जानकार होते हैं। और जिस तरह से आपका बुद्ध पर्वत है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपका बुद्ध पर्वत एक सुंदर आकृति बनाई हुई है।
मानी इसकी रंगत बहुत अच्छी है और खूबसूरत और पुष्ट दिखाई दे रहा है। निश्चित रूप से बृहस्पति और सूर्य के शानदार अवस्था में आने पे, अच्छे परिणाम देने पे, जिस काम में भी आप हाथ डालेंगे ज़्यादातर उसमें पूरी सफलता जीवन में अर्जित करेंगे। किसकी वजह से? बुध की वजह से। हर तरह की परिस्थितियों को आप भली भांति समझने वाली जातिका रहेंगी और जीवन में योजना बनाकर अगर चलती है तो जबरदस्त लाभ जीवन में देखेंगे। एक विशिष्ट चीज आपके अंदर है बुध के कारण, वो है जो भी कार्य आप प्रारंभ कर देती है उसे कभी भी अधूरे में नहीं छोड़ती हैं, पूरा अवश्य कर लेती है। ये यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। आपकी हथेली का जो बुध का पर्वत है वो सही रूप से विकसित अवस्था में है। आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर होंगी। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है आप अच्छी तरह से जानती हैं और ऐसे जो भी लोग होते हैं वो व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता की प्राप्ति करते हैं और आप हैं ऐसे। इसमें एक विशिष्ट चीज़ और दिखाई दे रही है। आप ध्यान से देखेंगे आपके मस्तिष्क की रेखा से एक रेखा निकल करके और बुध की तरफ जा रही है, लेकिन पहुंच नहीं रही है, केवल हृदय की लकीर में समाहित हो रही है। ये और भी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि ये आपको विवेक, आपके विवेक को दिखाता है। ऐसी जो जातिका होती हैं, ऐसी जातिकाएं विवेकी होती हैं, दिमागी होती हैं और अपने काम को पूर्ण करने के लिए ऐसा स्वरूप बना लेती हैं कि दूसरों को भावुक करके उसका भी ये इस्तेमाल कर लेना जानती हैं। मतलब सेल्स और मार्केटिंग के गुणों से ओतप्रोत, सेल्स और मार्केटिंग के गुण जबरदस्त रहते हैं। तो यही आपकी हथेली यहाँ पे सबसे मुख्य चीज बता रही है। दूसरा, जहां से आपकी मस्तिष्क की रेखा और आपकी जीवन की रेखा शुरू हो रही है वहां पे गैप दिखाई दे रहा है। ये आपकी स्वतंत्र विचारधारा को दिखाता है। आप अपनी मन की मालकिन हैं, अपने मन की मालकिन हैं, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में आप काम नहीं कर सकती हैं, ठीक है ना। स्वयं के निर्णयों पे चलना आपको बहुत अच्छा लगता है और थोड़ा सा जिद्दीपन भी आपके अंदर है और ओवर कॉन्फिडेंस भी आपके अंदर मंगल के कारण दिखाई दे रहा है। ये कई बार नुकसान भी कराता है। आप ओवर कॉन्फिडेंस में आके बड़े निर्णय ले लेते हैं और कई बार वो निर्णय खराब हो जाते हैं, जिसके कारण आपको कई बार पछताना भी पड़ सकता है। लेकिन फिर भी आपके अंदर मैनेजमेंट की क्षमता बहुत अच्छी है, आपके अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने की क्षमता बेहतरीन है और इसका कोई तोड़ नहीं दिखाई दे रहा है और यही चीज़ आपको जीवन में बहुत अच्छी सफलता भी दिलाएगी। आपके कुछ बहुत ज़रूरी प्रश्न भी हैं, उन पे चलेंगे। सबसे पहले मैं एक मुख्य चीज़ पे चलता हूँ जो आपकी हथेली में सबसे बड़ी कमी भी दिखाई दे रही है और इसको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे देखिएगा, जो ये इंडेक्स की फिंगर है, इसके नीचे का जो ये भाग है, इसको कहते हैं हम जुपिटर का माउंट। ये हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं। हमारी हथेली में या हमारी कुंडली में दो आचार्य बैठते हैं, तो ये प्रथम आचार्य हैं। और ये जो फिंगर है ना, अंगूठा, इसके नीचे का जो ये भाग है, ये भाग है आपका शुक्र का पर्वत। ये हमारी हथेली में बैठने वाले दूसरे आचार्य हैं, ये दैत्य गुरु हैं, ठीक है ना। और गुरु का मतलब क्या होता है? जो आपको अंधेरे से लेके प्रकाश की तरफ ले जाता है, इसको गुरु कहते हैं, जो सही मार्गदर्शन दे। आजकल तो लोग गुरु गुरुओं को भी ठगने बैठ गए हैं। एक ठग तो हमारे पास भी आया, उसने ऐसी एप्लीकेशन जो है जनरेट कर रखी थी कि वहाँ से जब पेमेंट करते हैं ना, वो सक्सेसफुल दिखा लेता है, लेकिन वो किसी के पास पहुँचती नहीं है पेमेंट, और उसका स्क्रीनशॉट जो है वो व्यक्ति भेज देता है और उसके बाद कहता है जी मैंने तो भेज दिया, मैंने तो कट गया, तुम्हारा ईमान ख़राब है, तुम जो है लोगों को ठग रहे हैं। हमारे साथ हुआ है एक, अब नाम क्या निकालूं, उसका नंबर क्या डिस्प्ले करूं, ठीक है ना। कुछ लोगों की आदत होती है कि दूसरों का, दूसरों को ठग के ही खाते हैं, मेहनत भगवान ने नहीं दे रखी उनको, है ना। तो आजकल लोग गुरुओं को भी ठगते हैं। अब फिर हम बोलते हैं छोड़ो यार भाई, तेरे को ज़रूरत है तो ठग के ये खाता है, तो चल ले पकड़ कुछ पैसा पकड़ हटा यहाँ से, ठीक है ना। तो कुछ लोगों की तो गुरुओं से भी ठग के खानी होती है, क्योंकि जब हमारा जो है समय खराब आने बैठ जाता है तो सूचना देता है, वो सबसे पहले ब्राह्मणों का पैसा मारता है, ब्राह्मणों से लूट के पैसा खाता है, गुरुओं से लूट के पैसा खाता है। तो ऐसे लोगों के ही तो बुरा समय आता है। पितृदोष, ये जो है काल सर्प योग, ऐसे लोगों का ही तो बनता है ज़्यादातर। बहरहाल देखिएगा, यहाँ पे देखेंगे तो जो प्रथम आचार्य हैं आपके, ये आचार्य शनि की तरफ झुक रहे हैं। तो ये वर्तमान समय में बता रहे हैं कि परिवार को लेके, खासकर बच्चों को लेके कुछ चिंताएँ आपके मन में हैं और अभी दो दो से ढाई वर्ष तक ये चिंता बनी रहेगी।
लेकिन गलत नहीं होगा। दूसरा ये बता रहा है, इसमें एक लकीर है, ये आपको अध्यात्म की तरफ बहुत ज़्यादा रुझान बना रही है, आपका आकर्षण बना रही है और अध्यात्म में बहुत अच्छा विकास आप करेंगे, ये लकीर स्पष्ट रूप से कह रही है। दूसरा, यहाँ पे गुरु आप देख रहे होंगे तो बिल्कुल साधारण अवस्था में बैठे हुए हैं और ये आपके अंदर भी थोड़ी सी साधारणता देने की कोशिश कर रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं। फिर भी हंसमुख स्वभाव बना रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना ठीक रहेगी और आर्थिक पक्ष भी लगभग ठीक ठाक रहेगा। हाँ, यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व आपका निश्चित रूप से इस गुरु के कारण बना रहेगा। देखिएगा, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करेगा, भले ही वीडियो थोड़ा लंबी होती है मेरी, लेकिन मैं एक तरह से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे इस भाग से हम दो तीन चीजें देख सकते हैं। एक तो जो आपका शरीर पांच तत्वों से बना है ना, उसमें सबसे बड़ा और सबसे प्रभावी तत्व है आकाश तत्व, और ये इसी के जो है मालिक है बृहस्पति जी। और ये देवगुरु बृहस्पति चाहे आपकी कुंडली में हो, जन्म पत्री में हो या हस्तरेखा में हो, ये सबसे महत्वपूर्ण माने गए हैं, क्योंकि हमारे पौराणिक शास्त्रों में इनको कई चीज़ों का कारक माना गया है जो हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा शुभ या जरूरी है, चाहे वो ज्ञान हो। ऐसे में आपके अंदर कितनी भी नॉलेज हो, उस नॉलेज को इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है। और आपका विवाह नहीं हुआ है तो विवाह में देरी होने का ये संकेत करता है, और विवाह अगर हो गया हो तो कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन का जो पूरा सुख है उस सुख के भोगने में परिस्थितियां सामने आ जाती हैं। चाहे संतान हो, अगर ऐसे लोगों की संतान नहीं हुई है तो संतान देर से होती है, अगर संतान होगी भी तो भी संतान को लेके हमेशा चिंताएं मन के अंदर बनी रहती है। और चाहे पैतृक संपत्ति हो, ऐसे लोगों को पैतृक संपत्ति का बहुत ज़्यादा लाभ नहीं मिल पाता है। और चाहे धन हो, क्योंकि बृहस्पति के बिना धन नहीं है, तो ऐसे में धन को लेकर भी कहीं ना कहीं जो है जीवन में संघर्ष रहता है। और सभी प्रकार के जो वास्तविक सुख हैं जो मनुष्य जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, इन्हीं बृहस्पति जी से देखे जाते हैं। वो सुख उस प्रकार से नहीं मिल पाते हैं जिस प्रकार से सुख मिलना चाहिए। और गुरु ज्ञान का कारक है, गुरु गुरु का कारक है। गुरु मतलब शिक्षक या कोई ऐसा व्यक्ति जो आपको जो है जो आपको पढ़ाएँ। मानी जब गुरु इस प्रकार से होता है तो ऐसे लोगों को गुरु नहीं मिलता, मानी सही दिशा दिखाने वाला समय पर ही नहीं मिल पाता है और कहीं ना कहीं जीवन में संघर्ष झेलना पड़ता है। कई बार ऐसे लोग अपने आप को अकेला महसूस करते हैं और ख़ासकर अपने से बड़ों का, चाहे उम्र में बड़ा हो चाहे पद में बड़ा हो, उनका जो सपोर्ट मिलना चाहिए उस प्रकार का सपोर्ट नहीं मिलता है। और ख़ासकर शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है, ऐसे क्षेत्रों में अगर ये लोग काम कर रहे हों या अपना काम कर रहे हों तो बहुत बड़ी तरक्की या कामयाबी ऐसे लोगों को नहीं मिल पाती है। तो सबसे पहले क्या करना है आपने, इस गुरु का उपाय करना है और कम से कम ढाई साल में ये गुरु आपकी अच्छी अवस्था में आएँगे और तब जाके आपको गुरु के बहुत सकारात्मक और बहुत अच्छे फल जीवन में देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब आपके सवाल ले लेते हैं, फिर और चीज़ों पे जाते हैं। आपने पहला सवाल पूछा है, हेल्थ के बारे में कृपया बता दीजिएगा, कैसे ख्याल रखें, कहाँ ध्यान दें। देखिएगा यहाँ पे स्वास्थ्य के मा, मामले में सबसे बड़ी चीज़ है सूर्य। सूर्य स्वास्थ्य है, सूर्य जीवन है, सूर्य प्राण है। सूर्य के बिना कुछ नहीं है और आपका सूर्य कहीं ना कहीं डाउन होता हुआ दिखाई दे रहा है। सूर्य जब डाउन होता है तो आँखों से संबंधित परेशानियाँ उभरनी शुरू हो जाती है, मानी चश्मा वगैरह लग जाता है, नज़रें कमज़ोर होने बैठ जाती है, पेट से संबंधित परेशानियाँ हैं, हड्डी से संबंधित परेशानियाँ हैं, या आपका हार्मोनल सिस्टम है कहीं ना कहीं हल्का वीक होने बैठ जाता है। तो आपको मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ और कुछ उपाय मैं ऑडियो के माध्यम से स्वास्थ्य से संबंधित दे रहा हूँ। अवश्य ही जो है आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और ये लाभ आपका बहुत लंबा चलेगा। दूसरा प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, आप लिखती हैं आध्यात्मिक विकास के बारे में थोड़ा कृपा बताएँ बताएँ। देखिएगा, मैंने पहले ही बता दिया है कि आपके गुरु में एक लकीर है और ये लकीर बहुत बड़ी महत्वपूर्ण लकीर है। इसके कारण स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है, जैसे जैसे आपका बृहस्पति अच्छा खासा स्थिति में आएगा वैसे वैसे आध्यात्मिक क्षेत्र में आप बहुत अच्छा विकास करेंगे।
तीसरा जो है आपका प्रश्न है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। नया घर का सोच रहे हैं, वो कब होगा, उसके लिए क्या करना चाहिए? देखिएगा, नए घर के लिए अगर आप सोच रहे हैं तो आपको अपने बृहस्पति और अपने सूर्य का ध्यान देना चाहिए और कम से कम जो है ढाई साल के बाद जो है बहुत अच्छे योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं आपकी हथेली के अनुसार। अगर इसमें आपके हस्बैंड भी देख रहे हैं, अगर उनकी हथेली में चीज़ें बहुत अच्छी हैं तो बहुत जल्दी जो है आपको उसका लाभ मिलेगा। क्या करना चाहिए, मैं एक बहुत अच्छा उपाय दे रहा हूँ, उसको ज़रूर करिएगा, निश्चित ही ये इच्छा आपकी हंड्रेड परसेंट पूरी हो जाएगी। चौथा प्रश्न आप कह रहे हैं, शेयर मार्केट मेरे लिए कैसा रहेगा, लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या इंट्राडे। देखिएगा, अभी सूर्य के अनुसार अगर हम देखें एक लाइन तो बहुत अच्छी है, लेकिन हल्की लाइन जो है ये इसको काटती हुई दिखाई दे रही है। तो अभी कुछ चिन्ह बन रहे हैं, आगे बहुत अच्छे बनेंगे ये, लेकिन अभी आप शॉर्ट टर्म वाला जो है ऑप्शन अपनाएँ, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। पांचवा सवाल आपका है, आप लिखती हैं कोकोपीट बिजनेस का सोच रही हूँ, मेरे लिए क्या सही होगा? दो ऑप्शन हैं, एक है ईथर कोकोपीट कोयर मेकिंग, दूसरा डायरेक्ट रेडीमेड प्रोडक्ट है लाइक जेमले, हैंगिंग बास्केट इत्यादि बेच सकते हैं। इसमें अगर किया तो बेटे के साथ पार्टनरशिप या और किसी के साथ ठीक रहेगी या खुद अकेले ही ठीक रहेगा। देखिएगा, आपका यहाँ पे शुक्र स्पष्ट बता रहा है कि जो रेडीमेड आपका जो है प्रोडक्ट है वो आपके लिए बहुत शानदार रहेगा। आपके हाथ में पार्टनरशिप तो है, लेकिन आपकी बेटे के हाथ में पार्टनरशिप नहीं है। तो अगर आपके भाग्य से उसका भाग्य भी अगर ठीक हो सकता है तो कोशिश करें, नहीं तो अगर आप अकेला करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपने छठवां सवाल लिखा है, बहुत महत्वपूर्ण है, कथक डांस सीखना है, क्या सीख सकते हैं? यस, आप सीख सकती हैं। क्यों? देखिएगा, आपका जो शुक्र है, दैत्य गुरु शुक्र, ये सुंदर और अच्छी अवस्था में आपकी हथेली में है, और जो कला है, जो सौंदर्य है और जो सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए, ग्लैमर के लिए, अभिनय के लिए यही ग्रह जिम्मेदार होता है। और ये ग्रह आपका पुष्ट है, बहुत सुंदर है।
और तेजोमय अवस्था में है। निश्चित तौर पे अगर आप सीखना चाहती हैं तो 100 परसेंट आपको सफलता मिलेगी और आपको जब सफलता मिलेगी तो और लोग भी इससे लाभान्वित होंगे। दूसरी बात, शुक्र इस स्थिति में यहाँ पे है कि यहाँ पे धीरे धीरे वर्टिकल रेखाएँ बन रही हैं। ये इस बात का द्योतक है कि जिस काम को एक बार अपने हाथ में ले लेंगे तो उसके प्रति जो है बहुत वफादार रहेंगे, जब तक पूरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं। और इसके कारण ही जो है अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनैलिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति आपका रुझान बहुत अच्छा रहेगा, चाहे नया फैशन हो, नई प्रकार के कपड़े हो, नई प्रकार की मार्केट में चीज़ें हों या भौतिक सुख सुविधाएँ हों, इनका तरफ आपका आकर्षण भी बना रहेगा। और इस शुक्र की वजह से आपका चेहरा भी बहुत ही शानदार, बहुत ही सुंदर होगा। और जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, हमेशा आपके अंदर विद्यमान रहेगा और हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता भी आपके अंदर बनी रहेगी। ये स्पष्ट तरीके से आपका शुक्र बता रहा है। अब देखिएगा, यहाँ पे आपकी कुछ हथेलियों का हम और विश्लेषण कर लेते हैं। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएँ बहुत बड़ी मात्रा में आपके अंदर रहने वाली है। ईश्वर में बहुत अच्छा विश्वास रहेगा, कैसी भी परिस्थिति हो ईश्वर से विश्वास नहीं डगमगाएगा, इसका झुकाव बता रहा है। यहाँ पे ये उंगली सीधी खड़ी है, इसका मतलब है आप बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, मेहनत में कहीं भी कोई कायरता नहीं दिखाई दे रही है। सूर्य की उंगली पूरी तरह से झुक रखी है शनि की तरफ। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत अच्छी आपके अंदर है। यहाँ पे देखेंगे तो बृहस्पति की उंगली थोड़ी सी बड़ी है और मिडिल फिंगर से थोड़ी सी छोटी दिखाई दे रही है। ये बहुत श्रेष्ठ है। ये आपके अंदर कार्यकुशलता के गुण देती हुई दिखाई दे रही है। आप कार्यकुशल, व्यवहारिक, लेकिन कहीं ना कहीं स्वाभिमानी रहेंगी और स्वाभिमानी के साथ साथ औरों पर शासन करने की इच्छा भी प्रबल रूप से आपके अंदर रहेगी। ये स्पष्ट बताती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। सबसे छोटी उंगली देखें तो इस तरह से झुक रही है। धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी, लेकिन बहुत छोटी है। तो ऐसे में व्यक्ति का जो व्यक्तित्व है वो दबा दबा सा रहता है, निखर करके सामने नहीं आता है और कहीं ना कहीं जो है पर्सनालिटी जिस प्रकार से गेन होनी चाहिए थी वो दब जाती है। इसका उपाय दे रहा हूँ। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी आपका बना रहेगा।
यहाँ पे देखेंगे ये रेखा इस तरह से जा रही है जो आपकी महत्वाकांक्षाओं को बढ़ा रही है, आपकी बहुत आगे बढ़ने की सोच को दिखा रही है और आपकी इच्छा भी कहीं ना कहीं टॉप लेवल तक पहुँचने की हो रही है और इसके लिए मेहनत भी करेंगे, इसका लाभ भी प्राप्त होगा। जो मानसिक स्तर है आपका बहुत अच्छा रहेगा, इसका लाभ होगा आपको। यहाँ पे जीवन की रेखा बहुत अच्छी है, अपने जन्म स्थान से दूर ज़्यादा तरक्की है, जन्म स्थान में रहकर बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं दिखाई दे रही है। धीरे धीरे ये रेखा मिल रही है तो परिवार के प्रति जो समर्पण है वो ज़्यादा रहेगा। करियर और धन की रेखा बस आधी अधूरी ही है। इसका मतलब है अभी आपका जो करियर का मामला है, जो धन का मामला है, उसमें पूरी तरह से स्टेबिलिटी नहीं है। देखिएगा, इसके लिए करने की ज़रूरत है। क्या करने की? मैं आपको एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ। दो समय आपको करना है, सुबह के समय और रात के समय। और एक महालक्ष्मी का उपाय दे रहा हूँ, आपको विधिवत तरीके से करना है, तब जाके ढाई वर्षों के बाद इसका असर आपके जीवन पर दिखने बैठ जाएगा। उससे पहले महालक्ष्मी के उपाय का असर नहीं दिखेगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं आपका निम्न मंगल और आपका उच्च मंगल पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव आपका निश्चित तौर पे बना रहेगा। शनि की अगर स्थिति देखते हैं हम तो थोड़ा सा जो है कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ रहेंगी या कुछ ना कुछ ऐसी वजहें दिखाई दे रही है जो थोड़ा सा तनाव की स्थिति दे सकती है। यहाँ पे धीरे धीरे देखें तो इस प्रकार से मछली का चिन्ह बन रहा है। ये आपके लिए बहुत अच्छा है, अपने कार्यों में आप विस्तार पाएँगे और कहीं ना कहीं सूर्य मजबूत हो तो आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी होगी और यश की प्राप्ति होगी। इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसको जरूर करिएगा। इसके बारे में हमने देख लिया है। चंद्रमा की स्थिति धीरे धीरे ठीक हो रही है। इसका मतलब है आने वाले समय में आप मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूती स्थिति में रहेंगे। आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा और आपका धीरे धीरे शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है वो भी ठीक होने बैठ जाएगा और आपके अंदर क्रिएटिविटी रहेगी, आप क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे, सकारात्मक सोच की मालकिन रहेंगी, छल कपट से दूर रहेंगी और जितना आप तन से सुंदर रहेंगे उतना ही मन से भी आप सुंदर रहेंगे। आपकी इसमें तीन लकीरें हैं।
निश्चित रूप से इसका बहुत अच्छा लाभ मिलेगा, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे धन संपत्ति का मामला हो, चाहे सुख का मामला हो। इसमें आने वाले और विशेषकर जीवन में छप्पनवें वर्ष से इसका प्रभाव पड़ेगा। इसके बाद का समय आपके लिए बहुत शानदार है, बहुत सुख देने वाला दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी दो से ढाई वर्षों तक कोई ना कोई चिंता भी बनी रहेगी और हल्का संघर्ष भी जीवन में निश्चित तौर पे रहेगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।